हेलो दोस्तों, आज हम एथिक्स के पेपर का पहला लेसन पढ़ने वाले हैं और आज के लेसन में मैंने कोशिश की है कि जो हमारा सिलेबस उसके अकॉर्डिंग मैं अच्छे लेसन बना पाऊँ और अच्छे NOTES यहाँ पर आप लोगों को दे पाऊँ। साथ ही साथ इन नोट्सों के साथ मैंने कोशिश की है कि किस प्रकार आप लोगों की मेंस के जो एथिक्स पेपर की आंसर राइटिंग है वो भी हम साथ ही साथ लेकर चलें। यहाँ पर मैंने दो तीन क्वेश्चन आज शामिल किए हैं। आप बाद में ये कर सकते हो कि जैसे आप लोगों ने ये लेसन पढ़ा, अच्छी तरीके से आप लोगों के समझ में आ गया और उसके बाद में एक बार आप थोड़ा सा रिवीजन करके फिर इन क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट लेने की कोशिश करना और कोशिश करना कि जैसे मैंने अच्छे मॉडल आंसर बनाए आप वैसे ही मॉडल आंसर लिखो। मतलब ये हो सकता है कि थोड़ा सा आप लोगों को थोड़ा वक्त लग सकता है, क्योंकि हो सकता है आपका भी जीएस के अन्य पेपरों का सिलेबस नहीं हुआ हो, क्योंकि इसमें क्या होता है कि हमें आंसर की विविधतापूर्ण अप्रोच की आवश्यकता होती है, जो कि एक बार आप ठीक ठाक पढ़ लेते हो ना सभी सिलेबस को, उसके बाद में लिखना इसको आसान होता है। तो आप चिंता मत करना, लेकिन एक बेसिक आइडिया ये लग जाएगा कि आंसर राइटिंग आप लोगों को किस प्रकार करनी चाहिए। तो इसके अलावा मैं बताना चाहता हूँ, यदि आप इस चैनल पर नए हो तो मैंने ऐसे राइटिंग के अच्छे लेसन बना दिए हैं, वहाँ पे दस वीडियो है, प्लेलिस्ट में जाकर आप जरूर देखना, क्योंकि ऐसे राइटिंग में मेरे 157 मार्क्स हिंदी मीडियम में है, तो आप लोगों को निश्चित रूप से बहुत अच्छा फ़ायदा मिलने वाला है। क्योंकि इसके अलावा मैंने मेंस के जो मेरे निबंध है उनकी जैसे मॉक टेस्ट लिखे हैं, उनकी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ भी डाली है। साथ ही साथ आप मेरे TELEGRAM CHANNEL को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं जो भी लेसन बनाता हूँ उनकी पीडीएफ मैं वहाँ पे शेयर करता हूँ। तो मेरे TELEGRAM CHANNEL का नाम है UPSC study with Dharmendra jakhar, और मैं इस लेसन के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हो। और मेरे डेली बेसिस पर जो भी मैं NOTES बनाता हूँ वहाँ शेयर करता हूँ, आप उनका फ़ायदा उठा सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की मैंने कोशिश की है कि नीतिशास्त्र तथा मानवीय सह संबंध का हमारा जो टॉपिक है, हम सिलेबस वाइज ही इसमें आगे बढ़ेंगे। और किस प्रकार मैंने तीन चार सालों में मैंने चार मेंस लिखे हैं, तो जो मेरे मेंस के दौरान जो भी मैंने NOTES बनाए उन नोट्सों को मैंने एक साथ यहाँ पर मतलब प्रस्तुत करने की कोशिश की है। मैंने कई सारी मतलब किताबें पढ़ी है, अलग लाइक अलग अलग मतलब वीडियो जो यूट्यूब से हैं वो मैंने अध्ययन किया उनका, उसके बाद में मैंने एक ही जगह NOTES बनाने की कोशिश की है। तो जैसे आज के लेसन में मेरे ये टॉपिक मैंने एड्रेस किए हैं कि मानवीय क्रियाकलापों और में नीतिशास्त्र का सार तत्व क्या है, इसके अलावा नीतिशास्त्र के निर्धारक तत्व कौन से हैं, इसके परिणाम क्या हैं, नीतिशास्त्र के आयाम क्या हो सकते हैं, इसके अलावा नीतिशास्त्र मतलब निजी और सार्वजनिक संबंधों में नीतिशास्त्र की क्या भूमिका है। तो इस लेसन में जो टॉपिक मैंने एड्रेस किए हैं वो यहाँ तक एड्रेस किए हैं। अगला जो लेसन बनाऊंगा उसमें बनाएंगे कि मानव मूल्य और उनसे संबंधित जो भी टॉपिक होंगे उनसे संबंधित बनाएंगे। लेसन फर्स्ट में मैंने यहाँ तक इसको शामिल कर दिया, यानी नीतिशास्त्र से संबंधित जो भी टॉपिक है उनके अच्छे लेसन बनाने की कोशिश की है। तो आगे बढ़ते हैं, हम सिलेबस को ध्यान में रखेंगे, उसी के अकॉर्डिंग आगे बढ़ेंगे। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के जो पेपर है उनको भी हम साथ में लेकर चलेंगे, उनकी आंसर राइटिंग भी करेंगे।
तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं नीतिशास्त्र तथा मानवीय सहसंबंध, ethics and human interface. तो ये टॉपिक्स, एथिक्स के टॉपिक्स आपको UPSC के एग्जाम के साथ साथ आपकी जो भी मतलब स्टेट पीसीएस की एग्जाम है वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं कि किस प्रकार हम एथिक्स के आंसर राइटिंग कर सकते हैं, शॉर्ट में नोट्स बनाकर पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं एथिक्स क्या है। तो देखो, एथिक्स को नीतिशास्त्र हिंदी में बोलते हैं और बेसिक चीज़ के रूप में हम ये देख सकते हैं कि एथिक्स क्या है। तो एथिक्स एक ऐसा सिद्धांत है या ऐसा दर्शन है जो हमें गाइड करता है कि हमारा मतलब व्यवहार कैसा होना चाहिए, यानी हम किस प्रकार नैतिक रास्ते पर चल सकते हैं। तो मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो नीतिशास्त्र है ना, वो एक सैद्धांतिक पार्ट है, मतलब प्रैक्टिकल पार्ट नहीं है, सैद्धांतिक पार्ट है जो कि हमें ये इस बात पर बल देता है कि हमें क्या करना चाहिए। मतलब एक आदर्श गाइडलाइन के रूप में हमारे सामने एक नैतिक समुच्चयों या सिद्धांत का एक समूह हो सकता है। तो सामान्य भाषा में यही समझना है कि नीतिशास्त्र क्या है। नीतिशास्त्र नैतिक सिद्धांतों की एक ऐसी प्रणाली है, यानी एक आप ये बोल सकते हो कि चलो एक, एक नीतिशास्त्र की एक बुक है, है ना, उस बुक में कुछ गाइडलाइन लिखी हुई है, ठीक है। तो नीतिशास्त्र क्या है, सैद्धांतिक पक्ष है, मतलब कुछ आदर्श सैद्धांतिक नैतिक समूह का एक पक्ष है जो कि हमें गाइडलाइन करता है। क्या करता है कि क्या सही और गलत है, कि हमें जब भी कोई डिसीजन लेना हो ना, तो मतलब वो नैतिक है कि नहीं, सही है या गलत है, उसके हिसाब से अच्छे बुरे, उचित अनुचित के बीच में हमें अंतर को समझाने में हमारी हेल्प करता है। यानी हमारी जो भी नैतिक दुविधाएं होती हैं तो हमें ये गाइडलाइन नीतिशास्त्र से प्राप्त हो सकती है कि हमें किस प्रकार कार्य करना चाहिए। इसके अलावा नीतिशास्त्र को मानव आचरण के लिए एक मार्गदर्शक प्रकाश कहा जा सकता है। जैसे हम कह सकते हैं कि जैसे डॉक्टर, मतलब अलग-अलग डॉक्टर, जैसे अलग-अलग फील्ड के लोग हैं, जैसे डॉक्टर हैं उनकी नैतिकता अलग होती है, उनके फील्ड की क्या उनकी एथिक्स है, डॉक्टर एथिक्स है। इसके अलावा इन्वायरमेंट एथिक्स क्या है, सामाजिक नैतिकता क्या है। तो समझने की यहाँ पर बात है कि नीतिशास्त्र क्या है। नीतिशास्त्र एक व्यापक शब्द है ना, जिसके अंदर बहुत सारे शब्द शामिल है। मतलब नैतिकता तो उसका एक पार्ट है, यानी नैतिकता नहीं मोरालिटी, मोरालिटी तो एक पार्ट है, किसका, नीतिशास्त्र का एक पार्ट है। जैसे हम आगे बात करेंगे कि मोरालिटी क्या होती है, नीतिशास्त्र और मोरालिटी में क्या संबंध है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे नीतिशास्त्र यानी एथिक्स आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि एथिक्स क्या है। एथिक्स हमें एक गाइडलाइन के रूप में मतलब कुछ नैतिक सिद्धांतों का एक समूह है। जब भी क्वेश्चन नैतिक, नैतिकता का आए ना, या मतलब सॉरी नीतिशास्त्र का आए, यहाँ पे आप है ना देखो नैतिकता और नीतिशास्त्र में मतलब एक ही शब्द मत मान लेना, ये दोनों अलग अलग है। नीतिशास्त्र क्या है, व्यव-, मतलब व्यवहारिक नहीं है, नीतिशास्त्र है सैद्धांतिक। जबकि मोरालिटी की बात करेंगे ना, वो होगा प्रैक्टिकल, व्यवहारिक, मतलब हमारा व्यवहार कैसा है और ये इसका इसमें क्या है, व्यवहार कैसा होना चाहिए, मतलब जब चाहिए की बात है ना, शुड बी मतलब क्या होना चाहिए, तो वहाँ पर आता है नीतिशास्त्र। और आपका व्यवहार कैसा है, मतलब प्रैक्टिकल में आप कैसा व्यवहार कर रहे हो, वहाँ पे है मोरालिटी, यानी आपकी नैतिकता कैसी है, आपकी समाज के प्रति नैतिकता क्या है, आपकी इन्वायरमेंट के प्रति नैतिकता क्या है, आपकी मतलब देश के प्रति क्या नैतिकता है। तो ये तो हो गया, हो गया आपकी मोरालिटी। और क्या होना चाहिए वो है नीतिशास्त्र। तो हम आगे जानते हैं।
मोरालिटी क्या है, यहाँ पे हम पढ़ लेते हैं मोरालिटी क्या है, यानी मोराल्स क्या है। ये मोरालिटी इसका सही शब्द है नैतिकता का। तो याद रखना नीतिशास्त्र और नैतिकता दोनों अलग अलग है। नीतिशास्त्र को इंग्लिश में बोलते हैं एथिक्स और मोरालिटी है मतलब नैतिकता। तो यहाँ पर नैतिकता क्या है, ये सामाजिक मानकों मूल्यों से बनने वाले ऐसे आदर्शात्मक सिद्धांत से हैं संबंधित होता है जिनके आधार पर हम किसी व्यक्ति के आचरण में सही और गलत पक्ष को तय करते हैं। वो तो क्या था कि एक गाइडलाइन के रूप में था, नीतिशास्त्र तो एक गाइडलाइन के रूप में था कि कैसा हमारा मतलब व्यवहार होना चाहिए, और इसमें है कि कैसा व्यवहार है आपका, मतलब कैसा एक आचरण है आपका। हम देखते हैं कि हम एग्जाम्पल के रूप में देख सकते हैं कि कोई व्यक्ति है तो वो व्यक्ति मतलब उसका आचरण कैसा है, कि वो सही आचरण है या गलत आचरण है, वो झूठ बोलता है या सत्य बोलता है, या वो हिंसा करता है या अहिंसा करता है, तो वो तो एक व्यक्ति की नैतिकता होगी ना। तो नैतिकता से मतलब ये है कि मतलब कैसे हमारे सामाजिक मानक है और हम उसके अनुसार कैसा प्रैक्टिकल में व्यवहार करते हैं, वो है मोरालिटी, नैतिकता। तो दोनों वर्डों को मिला मत लेना, दोनों अलग अलग है। और दोनों की यदि हम एक चीज़ नोटिस करें, दोनों में एक चीज़ में संबंध देखें, तो याद रखना आप ऐसा डायग्राम बना सकते हो जैसे इसमें, तो ये क्या है, एथिक्स है। बड़ा वाला जो डायग्राम है एथिक्स है, और जो छोटा वाला डायग्राम है वो मोराल मोरालिटी है। यानी एथिक्स बड़ी है, मोरालिटी उसका एक पार्ट है। तो हम ये कह सकते हैं कि नैतिकता जो है ना, नीतिशास्त्र का एक पार्ट है, जो हमें प्रैक्टिकल में व्यवहार कैसा करना है या कैसा हम आचरण करते हैं तो उसको वो देखता है। तो ये होगी नैतिकता। आई होप ये समझ में आ रहा होगा, बहुत आसान है, आराम से इसको प्रैक्टिकल वे में समझते चलो, बहुत ईजी में समझ में आ जाएगा। इसके अलावा यदि हम दोनों की तुलना करें, भाई हमें नीतिशास्त्र और नैतिकता की तुलना करनी है यहाँ पर, हो सकता है डायरेक्टली ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि नैतिकता नीतिशास्त्र का एक भाग है या इससे अलग है, तो दोनों की तुलनात्मक हमें विवरण भी देखना चाहिए। तो यदि हम परिभाषा के दृष्टिकोण से इनकी तुलना करें तो क्या है कि नैतिकता, नीतिशास्त्र क्या है, नैतिक मूल्यों का समुच्चय है। ये एक मतलब प्रैक्टिकल वे में नहीं है कि सिद्धांत है, मतलब एक गाइडलाइन के रूप में, जबकि नैतिकता क्या है, प्रैक्टिकल वे में है कि व्यक्तिगत व्यवहार के मूल्यों का समुच्चय है, किस प्रकार व्यक्ति अपना आचरण कर रहा है, व्यवहार कर रहा है, तो हो गया। इसके अलावा हम देखते हैं कि नीतिशास्त्र व्यापक है, यानी मतलब एक वाइड है काफ़ी, मतलब नैतिकता से तुलना करें तो बहुत व्यापक है, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आ सकती है। इसके अलावा मतलब नीतिशास्त्र क्या है, वस्तुनिष्ठ है। वस्तुनिष्ठ मतलब एकदम जो भी लिखा हुआ होता है कि हमें ऐसा करना चाहिए तो उसको हम बदल नहीं सकते, वो तो लिखी हुई गाइडलाइन है, एक तरह से नैतिक गाइडलाइन है कि हाँ मतलब एक सबको एक जैसा ऐसा करना चाहिए, मतलब हम आशा कर सकते हैं कि ऐसा करना चाहिए। जबकि नैतिकता क्या है, ये तो आत्मनिष्ठ है, हर एक व्यक्ति की सोच या व्यक्ति का व्यवहार कैसा होगा ये तो खुद व्यक्ति पर डिपेंड करेगा ना, तो ये अलग अलग हो सकता है, ये से एक जैसा होता है लेकिन ये अलग अलग व्यक्तियों की अलग अलग मतलब नैतिकता हो सकती है, अलग अलग फील्ड में काम करने वाले लोगों की अलग अलग नैतिकता हो सकती है। इसके अलावा ये आंतरिक है, यानी व्यक्ति के व्यवहार पर डिपेंड करती है, व्यक्ति कैसा व्यवहार करता है तो वो कहलाती है नैतिकता। इसके अलावा हम देखें तो ये वर्थ है, मतलब काफ़ी बड़ी है और मतलब एक तरह से इसको कह सकते हैं ये सीमित है, यानी दोनों की तुलना करें तो नीतिशास्त्र बड़ा है और ये सीमित है। यहाँ पर नीतिशास्त्र बाह्य है, मतलब बाह्य पक्ष को ज़्यादा दिखाता है और ये नैतिकता आंतरिक पक्ष को ज़्यादा दिखाती है। इसके अलावा यदि हम व्यवहार की बात करें तो नीतिशास्त्र नैतिकता का विज्ञान है, जबकि यहाँ पे एक देखते हैं एक मिनट, हाँ, नैतिकता क्या है, नैतिक सॉरी नीतिशास्त्र क्या है, नैतिकता का विज्ञान है, यानी एक सैद्धांतिक पक्ष को दिखाता है। जबकि यहाँ पे देखो थोड़ा सा उल्टा लिख दिया इसको, यहाँ पे हमें ये देखना है कि नीतिशास्त्र क्या है। नीतिशास्त्र थोड़ा सा ये वर्ड देखना, यहाँ पे उल्टा लिखा है। नैतिकता क्या है, व्यवहारिक है, और ये नीतिशास्त्र क्या है, सैद्धांतिक है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको काटेंगे, notes में भी देखेंगे। तो कुल मिलाकर ये दोनों की तुलना हो गई, नीतिशास्त्र और नैतिकता की यहाँ पे तुलना है। स्पष्ट रूप से समझ में आ गई होगी। एक बार थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं यहाँ पर कि नीतिशास्त्र क्या है, नैतिक मूल्यों का समुच्चय है, जबकि नैतिकता क्या है, प्रैक्टिकल रूप में है। मतलब नीतिशास्त्र बाह्य और वस्तुनिष्ठ है, जबकि आंतरिक और आत्मनिष्ठ है। नीतिशास्त्र व्रत रूप में यानी नैतिकता की तुलना में व्यापक स्तर पर मतलब इसका महत्व है, जबकि नैतिकता एक सीमित रूप में हम देख सकते हैं। और यहाँ पे नीतिशास्त्र क्या है, नैतिकता का सैद्धांतिक पक्ष को दिखाता है, जबकि नैतिकता का क्या दिखाती है, व्यवहारिक पक्ष को दिखाती है। फिर आगे हम बढ़ते हैं। जैसे इसमें डायग्राम आप ऐसा बना सकते हो, ऐसा डायग्राम जब एग्जाम में भी ऐसे क्वेश्चन होता है ऐसे डायग्राम बनाने चाहिए, मतलब आंसर में हमारा क्या होता है, वैल्यू एडिशन होता है। आगे हम पढ़ेंगे मानवीय क्रियाकलापों में नीति शास्त्र का सार तत्व क्या है। टू दी पॉइंट सिलेबस के हिसाब से हम आगे बढ़ने वाले हैं। तो जैसे हम थोड़ा सा व्यापक रूप में समझने की कोशिश करते हैं कि नीति शास्त्र क्या है, कि किस प्रकार मानवीय नैतिकता के सिद्धांत होने चाहिए, किस प्रकार मानव का व्यवहार होना चाहिए। मतलब उसके अंदर एक गाइडलाइन के रूप में लिखा हुआ है कि मानव का व्यवहार कैसा होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए या बुरा होना चाहिए, मतलब उसके मतलब क्या परिणाम होते हैं बाद में, अच्छे व्यवहार का क्या परिणाम होता है या सच्चाई का क्या परिणाम होता है, बुरे का क्या परिणाम होता है। तो नीतिशास्त्र में ये बातें मतलब एक तरह से मानक सिद्धांतों के रूप में लिखी हुई है कि मानव का सिद्धांत, मानव का व्यवहार कैसा होना चाहिए, मतलब कैसा हमें व्यवहार करना चाहिए, सही व्यवहार करना चाहिए या गलत व्यवहार करना चाहिए, पाप और पुण्य में अंतर हमें करना चाहिए, न्याय और अन्याय में या अपराध में हमें अंतर करना चाहिए। तो ये बातें कौन सिखाता है हमें, ये बातें सिखाता है नीतिशास्त्र। नीतिशास्त्र में ये बातें मतलब एक तरह से व्यवहारिक जो मानव का व्यवहार कैसा होना चाहिए प्रैक्टिकल रूप में, उसके गाइडलाइन के रूप में हमें एक निर्देश होते हैं। इसके अलावा हम प्रैक्टिकल लाइफ में भी देखते हैं कि हम किसी व्यक्ति को, करेक्टर को हम देखते हैं तो वो कैसा होता है। हम देखते हैं कि कुछ लोगों का करेक्टर आदर्श, उच्च आदर्श होता है उसमें कि वो लोग हमेशा क्या करते हैं, मतलब दूसरों की भलाई के लिए कार्य करते हैं, हमेशा दूसरों के लिए त्याग की भावना रखते हैं। आप जितने भी महान पुरुष हैं उनकी एक बार इस करेक्टर में आप देख सकते हो कि जितने भी महान पुरुष हुए हैं उनमें एक चीज़ मतलब कॉमन पाई गई है कि वो हमेशा व्यापकता में दूसरों के हितों को महत्व देते हैं। जबकि जो निम्न आदर्श होता है, यानी जो निम्न करेक्टर वाला व्यक्ति होता है, यानी जिसका करेक्टर अच्छा नहीं होता, या मतलब एक तरह से कह सकते हैं जो केवल अपने हितों में ही लगा रहता है। तो हम यहाँ पे भी अपने व्यवहार में भी देख सकते हैं क्या कि हमारा जो जीवन है या हम जो कार्य कर रहे हैं क्या उससे लोगों की भलाई हो रही है, मतलब क्या उससे मतलब कहीं ना कहीं केवल हमारा ही स्वार्थ सिद्ध हो रहा है या मतलब लोगों को भी उसका फ़ायदा मिल रहा है। तो हम जो भी कार्य करते हैं तो उन कार्यों के बारे में भी हम क्या कर सकते हैं, अंतरात्मा में ये मतलब प्रश्न कर सकते हैं या अंतरात्मा की आवाज़ हम सुन सकते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, उसमें भी ये काम आता है। तो हम किसी भी करेक्टर को आप अपने आसपास देखना, कोई भी करेक्टर हम देखते हैं कि उच्च आदर्श वाला है तो उसके अंदर ये गुण मिलेगा कि वो मतलब दूसरे लोगों के लिए जीता है, यानी दूसरे लोगों की भलाई के कार्य करता है। इसके अलावा हम देखते हैं कि जो उच्च आदर्श वाला व्यक्ति है उसमें क्या होता है, मतलब उसके अंदर एक मतलब ये पॉइंट वही हो गया दोबारा से कि एक तरह से दूसरों के जीने की भावना होती है, यानी वो अपनी इच्छाओं को ज़्यादा महत्व नहीं देता। यहाँ पर ये पॉइंट आ सकता है कि जो उच्च आदर्श वाला व्यक्ति है वो अपनी जो इच्छाएं होती है, जो निम्न इच्छाएं होती है, मतलब जो भी आप मतलब आप देख सकते हो निम्न इच्छा क्या होती है, लालच होता है, तृष्णा होती है, जो भी पॉइंट है ना बता सकते हैं कि निम्न इच्छाओं को नियंत्रण में रखता है और उच्च इच्छाएं मतलब लोगों की भलाई के कार्य में लगा देता है। इसके अलावा निम्न आदर्श वाला व्यक्ति क्या करता है, अपनी मतलब इच्छाओं की पूर्ति में लगा रहता है, खाना पीना सोना मतलब टाइम पास करता रहता है। जबकि उच्च आदर्श वाला व्यक्ति हमेशा मतलब उच्च मूल्यों को हासिल करते हुए लोगों की भलाई में लगा रहता है। इसके अलावा हम देखते हैं कि जो उच्च आदर्श वाला व्यक्ति क्या करता है कि आत्मा और मन की आवाज़ सुन, यानी अंतरात्मा की आवाज़ सुनता है और वो लोगों की भलाई में कार्य करता है। जबकि जो निम्न आदर्श वाला व्यक्ति है वो ना अपने हित के लिए बुद्धि का ज़्यादा प्रयोग करता है, वो मन की आवाज़ को उतना महत्व नहीं देगा, वो एकदम मतलब सैद्धांतिक रूप से एकदम मशीनीकरण, मशीन की भांति क्या करेगा, बुद्धि को ज़्यादा प्रयोग करते हुए अपने कार्यों को मतलब पूरा करने का प्रयास करेगा। तो ये क्या करता है, नीतिशास्त्र हमें ऐसी बातें सिखाता है प्रैक्टिकल रूप में। आगे हम देखते हैं कि नैतिकता के आयाम क्या है या निर्धारक तत्व क्या है, ये भी हमारे सिलेबस में मेंशन है। तो यहाँ पर मैंने कोशिश की कि शॉर्ट रूप में मैं इन नोट्सों को प्रस्तुत कर पाऊँ। ऐसा नहीं कि जैसे कोचिंग संस्थान क्या करते हैं, भारी भरकम नोट्स देते हैं कि उनको पढ़ते पढ़ते कितना समय बीत जाता है। आप ये देखना कि कोई भी कोचिंग संस्थान की इस टॉपिक की वीडियो देखना, शायद वो दस पंद्रह घंटे में इसको पढ़ाएगा। यहाँ मेरी ये कोशिश है कि हम एग्जाम में अच्छे नंबर कैसे ला सकते हैं। यार हम जैसे मेरा भी अनुभव है कि एक सौ छब्बीस मार्क्स इस साल आए, उससे पहले एक सौ पाँच मार्क्स मेरे आए, उससे पहले दो बार नब्बे नब्बे मार्क्स आए लगभग। तो इसका मतलब <clears throat> हम शॉर्ट सिलेबस से भी अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में कितना लिखना होता है, डेढ़ सौ वर्ड में हमें क्वेश्चन लिखने होते हैं। तो जो मतलब ज़्यादा पढ़ लेंगे तो फिर उसको प्रोड्यूस कैसे कर पाएंगे, एग्जाम में याद कैसे कर पाएंगे। तो मेरा ये मानना है कि आप है ना जैसा भी पढ़ते हो, जैसे आपको एक बुक तो पढ़नी चाहिए, कि केवल मैं ये नहीं कहता कि केवल ये नोट्स आपको मार्क्स दिला देंगे, आपको एक बुक्स निश्चित रूप से पढ़नी चाहिए। लेक्सिकन एक बुक अच्छी बुक है जो आपको ये जो परिभाषा है वो ईजिली समझा देगी। इसके अलावा सेकेंड ईयर की मैंने रिपोर्ट बताई थी आपको, एथिक्स वाली रिपोर्ट। आपके पास टाइम न्यू एस्पिरेंट हो तो उनको तो पढ़ना चाहिए यार। सेकंड ईयर की रिपोर्ट आप पढ़ोगे ना तो आपको इतना नॉलेज मिलेगा, एथिक्स का इतना नॉलेज मिल जाएगा कि कोई भी क्वेश्चन आ जाए ना आपके सामने, आप उस क्वेश्चन को ईजिली हैंडल कर लोगे। वहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। तो वहाँ पर दो रिपोर्ट है, एक तो सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस एंड नैतिकता वाली रिपोर्ट, फोर्थ रिपोर्ट। तो आप दो रिपोर्ट पढ़ सकते हो एथिक्स के लिए। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि नैतिकता के आयाम क्या है, यानी नैतिकता को निर्धारित कौन करता है, क्या कौन से ऐसे सिद्धांत जो नैतिकता को निर्धारित करते हैं। जैसे आपकी और हमारी नैतिकता क्या होगी, किस पर डिपेंड करेगी। एक बच्चा जब परिवार में जन्म लेता है तो उसके परिवार की क्या भूमिका होती है, शैक्षणिक संस्थाओं की क्या भूमिका होती है, या उसका आसपास का वातावरण कैसा होता है, तो वो डिसाइड करता है कि वो व्यक्ति कैसा बनता है, नैतिक बनता है, अनैतिक बनता है, कौन से मूल्य उसमें आते हैं। तो कुल मिलाकर यही हम जानने वाले हैं। तो हम आगे जानेंगे सबसे पहले कि जैसे नैतिकता के प्रमुख रूप से आयाम देख सकते हैं कि आयाम ये है कि एक तो हम भारतीय आयाम को देखें और पाश्चात्य आयाम को देखें, ठीक है। यदि इसमें आयाम में हम प्रमुख लें, जैसे भारतीय जो नैतिक दर्शन है या उसमें क्या बताया गया कि जैसे आश्रम धर्म की उसमें एक मतलब थ्योरी बताई गई है। इसमें डीप में हमें नहीं जाना, नॉर्मली थोड़ी सी बात करनी है। ऐसे क्वेश्चन आ जाए तो उनको फिर एड्रेस कर लेना, वैसे ऐसे क्वेश्चन आने की संभावना कम रहती है। इसके अलावा हम देखते हैं कि गीता में क्या संदेश होता है कि कर्म सिद्धांत है वहाँ पे कि मनुष्य को बिना किसी मतलब टेंशन के अपने कर्म में, मतलब बिना फल की इच्छा के अपने कर्म में लगातार कर्म करते रहना है, कर्मशील बनना है, तो वो सिद्धांत हम देख सकते हैं। सामान्य धर्म क्या है, अब देखो आपका और हमारा सामान्य धर्म क्या है। अभी तो हमारा सामान्य धर्म ये है कि हम ईमानदारी से मेहनत करें, ठीक है, हमारी कर्तव्य तो ये है ना, हमारा कर्तव्य हमारा सामान्य धर्म है कि हम ईमानदारी से मेहनत करें, अभी मतलब अपने जो सपने हैं, अपने घर वालों के सपने हैं, उनको पूरा करें, मोटिवेट डेडिकेशन के साथ हम अभी पढ़ाई कर सकते हैं और समय मिले तो दूसरों की हेल्प भी कर सकते हैं। जहाँ भी हम देखते हैं कि कोई कोई अन्याय हो रहा है तो अन्याय के को हम बर्दाश्त नहीं करें, साथ के साथ साहस रखते हुए उसको हम क्या करें, एक मतलब उनकी उसके सामने लड़ाई करें। तो कुल मिलाकर बात है कि एक सामान्य धर्म की भी हम बात कर सकते हैं। ये नैतिकता के आयाम है, मतलब एक वर्ण धर्म है जो आजकल उतना प्रासंगिक नहीं है, मेरे हिसाब से प्रासंगिक होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसे सिद्धांत पहले लिखे गए हैं तो जो इसको हम काट भी सकते हैं, कोई इसका महत्व नहीं उतना। तो कुल मिलाकर नैतिकता के आयाम ये देख सकते हैं कि भारत के आश्रम धर्म में क्या बताया गया कि मतलब आश्रम धर्म भी तो एक ड्यूटीज की तरह है ना कि मतलब बच्चे का बचपन कैसा होगा, फिर बड़ा होगा, शिक्षा ग्रहण करेगा, कार्य करेगा और लास्ट में फिर वो संन्यास ले लेगा। तो मतलब अच्छे सिद्धांत कह सकते हैं इनको, लेकिन ये सभी के लिए अप्लाई होता है या कोई मानता नहीं मानता वो व्यक्तिगत मामला होता है फिर। लेकिन जैसे हम इसमें देखें सामान्य धर्म एक अच्छा है कि सामान्य धर्म हमारा तो वही है ना, कर्तव्य है, कर्म है। और यहाँ पे आगे हम देखेंगे पाश्चात्य यदि नैतिकता के आयाम के दृष्टिकोण से देखें तो इसमें मानकीय नीतिशास्त्र और निर्देशात्मक नीतिशास्त्र है, उतना कोई इंपॉर्टेंट है नहीं, मतलब इसमें ज़्यादा कोई खास है नहीं। लेकिन इसमें हम ये देखेंगे किस प्रकार जैसे उपयोगितावादी सिद्धांत है या कांट का नैतिक कर्तव्यवादी सिद्धांत है, सुखवाद सिद्धांत है, उसको हम आगे आने वाले लेसन में देखेंगे। इसके अलावा विवरणात्मक नीतिशास्त्र है, मेटा एथिक्स है, प्रयोगात्मक एथिक्स है, इनका उतना कोई महत्व एग्जाम के हिसाब से है नहीं, बस ये पॉइंट है थोड़े से जो हमारे काम आ सकते हैं, मेरे हिसाब से उतना कोई महत्व है नहीं इस इन पॉइंट का। आगे हम देखेंगे कि नीतिशास्त्र के निर्धारक तत्व कौन से हैं, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, ऐसा क्वेश्चन पहले भी आया है तो ऐसा क्वेश्चन आगे भी आ सकता है कि नीतिशास्त्र को डिसाइड कौन करता है या नैतिकता को कौन डिसाइड करता है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो इसमें दो चीज़ है कि आंतरिक और बाह्य पक्ष होते हैं। जैसे आंतरिक क्या होता है कि जैसे आपके मन की आवाज़ क्या है, इसके अलावा आपका पालन पोषण कैसा हुआ, आपकी संस्कृति कैसी है, ठीक है, आपके परिवार ने क्या भूमिका निभाई, स्कूल संस्थान की क्या भूमिका हुई उसमें। इसके अलावा धर्म दर्शन जो भी आप पढ़ते हो, परिवार से सीखते हो। इसके अलावा मनोवैज्ञानिक मतलब आपकी मानसिक स्थिति कैसी है, आप उन चीज़ों को लेकर क्या सोचते हो, वो हो गया। इसके अलावा परिवार, समाज, सामाजिक कार्य, इनकी भूमिका होगी। तो ये तो मतलब एक व्यक्ति के आंतरिक पक्ष से डिसाइड करता है कि आपकी नैतिकता कैसे होगी, मतलब आपका नीतिशास्त्र मतलब कैसा होगा।
ठीक है। इसके अलावा यदि बाह्य पक्ष की बात करें तो जैसे संविधान में कुछ लिखा हुआ है तो हमें वैसे चलना पड़ेगा, उसको मानना पड़ेगा, ये मतलब एकदम बोल सकते हैं अनिवार्य चीज़ है, ठीक है। इसके अलावा कानून की व्यवस्था क्या है, न्यायपालिका क्या है, लोक प्रचार कैसा है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में लोक प्रचार में बात करें, जैसे स्वच्छ भारत अभियान हमारे देश में लॉन्च किया गया, तो लोगों का क्या करना था, हमें व्यवहार चेंज करना है। तो किस प्रकार मतलब हम जानते हैं कि जैसे अपने जो भी मतलब नौकरशाह है या मतलब जनप्रतिनिधि, उन्होंने किस प्रकार स्वच्छ भारत अभियान को एक मतलब लोगों के व्यवहार को परिवर्तन करने के लिए एक अलग अलग मेथड अपनाया, तो उसको हम देख सकते हैं। उसके हिसाब से हमारी जो मतलब क्या होता है फिर जो जो भी मानसिक स्थिति है या जो भी हमारा व्यवहार है वो बदलाव आता है। इसके अलावा नौकरशाही की क्या भूमिका है, तो ये नीतिशास्त्र के निर्धारक तत्व है। इसके अलावा हम आगे बात करेंगे, आगे का जो टॉपिक है कि निजी संबंधों में नीतिशास्त्र कैसा होना चाहिए यार, कैसा होता है, कौन से मतलब इसमें बिंदु और पॉइंट शामिल कर सकते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन तो डायरेक्टली आ सकते हैं, तो इन पर हम थोड़ी सी चर्चा कर लेंगे। तो निजी संबंध, अच्छा ऐसे जो डायग्राम फ्लो चार्ट मैंने देखो इसमें खूब सारे डायग्राम और फ्लो चार्ट बनाने की कोशिश की है। आजकल ये एक नई शैली आ गई है कि एग्जाम के अंदर यदि हम ये नहीं बनाएंगे ना तो अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे, क्योंकि आप इंग्लिश मीडियम के टॉपर्स की कॉपीज देखना एक बार, उसके अंदर ये शैली आ चुकी है। तो मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि अपने आंसर राइटिंग में ना, क्योंकि मुझे भी अब एग्जाम देना है UPSC का, अभी मेरे पास दो अटैम्प्ट बाकी है, तो मैं भी अब अच्छी आंसर राइटिंग सुधार कर कोशिश ये करता हूँ कि हिंदी माध्यम में अच्छे मतलब अच्छी रैंक लाई जाए। तो मेरी कोशिश होगी कि मेरे साथ साथ आप भी अच्छी पढ़ाई करो और अच्छे मॉडल आंसर लिखने की कोशिश करो। और आप यार विश्वास कर सकते हो कि जब इन मॉडल आंसर से मैंने तीन बार इंटरव्यू कॉल किया है तो आप लोगों का निश्चित रूप से होगा। और समय के साथ हमारा नॉलेज तो बढ़ रहा है। ये इंटरव्यू कॉल तो जैसे मेरा इंटरव्यू कॉल चौदह और सोलह उन्नीस में हुआ है, और आगे जब हम एग्जाम देंगे तो निश्चित रूप से इंटरव्यू कॉल तो पक्का होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि तीन बार अनुभव है मेरा आंसर राइटिंग लिखने का, अच्छे मार्क्स आने का। और मेंस में मेरे टोटल आठ सौ इक्कीस मार्क्स मेंस में आए हैं, आप देख लो आठ सौ इक्कीस मेंस में मतलब दो हज़ार सोलह में आए हैं। तो उस समय मैंने ये देखा है कि आप मेरी मार्कशीट देखोगे दो हज़ार सोलह वाली, तो उसमें जो चार जीएस के पेपर है और एसए का पेपर है ना, उसमें तो जो इंग्लिश मीडियम के टॉप टेन वाले टॉपर्स है ना, उन उनके मार्क्स इक्वल है। इवन एसए के पेपर में तो मतलब उनसे भी बहुत आगे, वन फिफ्टी सेवन मार्क्स उस साल एसए पेपर में। तो हिंदी माध्यम में यार मार्क्स आते हैं। मैंने ये देखे कि अपने दोस्तों की हिंदी माध्यम के जो मार्क्स देखता हूँ जब मैं, तो अलग अलग पेपर में अलग अलग हाईएस्ट नंबर आए। इसका मतलब हमारे एक पेपर में भी सब मतलब जैसे हम हम दे रहे हैं तो हमारे भी चारों पेपर में हाईएस्ट मार्क आ सकते हैं। तो जिस साल मतलब जीएस में, एसए में और सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स आते हैं, फिर इंटरव्यू में मतलब लकीली अच्छे मार्क्स मिल जाएँ, तो मतलब रैंक आना मतलब कोई बड़ी बात नहीं है। अच्छी मतलब टॉप टेन, टॉप हंड्रेड पहले भी आए हैं कि हिंदी माध्यम में तीसरी रैंक भी आई है, दसवीं रैंक भी आई है, तेरहवीं रैंक भी आई है। आजकल दो तीन साल से थोड़ा सा मतलब गड़बड़ा गया है कि हिंदी माध्यम में उतनी अच्छी रैंक नहीं आई है। लेकिन हम दोष सिस्टम को नहीं दे सकते हैं, हमें एक ही काम कर सकते हैं कि हम अपने आप में कैसे बदलाव ला सकते हैं। जैसे मैंने तीन बार इंटरव्यू दिया तो इंटरव्यू में मुझे एवरेज मार्क्स मिले, तो मैं UPSC को थोड़ी दोष दूंगा, उसमें कमियां मेरी है, लगातार मुझे मार्क्स गंदे मिले तो मेरे में कमी है। तो मैं यही कोशिश कर रहा हूँ कि समय के साथ कैसे सुधार करूँ अपने आप में। जैसे मेरा पहले कम्युनिकेशन स्किल ठीक नहीं था, तो मैं अब लेसन के माध्यम से कोशिश करता हूँ न्यू एस्पिरेंट को किस प्रकार मैं गाइड कर सकता हूँ और उनके साथ मैं कम्युनिकेशन स्किल कर सकता हूँ, तो मेरा इंटरव्यू धीरे धीरे अपने आप सुधरने लग जाएगा। तो कमियाँ तो हम में है ना। तो जैसे हम कई बार ये लग, देखते हैं कि लगातार प्रीलिम्स नहीं निकलता, तो प्रीलिम्स नहीं निकलने के पीछे वजह कि हमारी स्ट्रेटेजी खराब रहती है। तो इसमें तो हिंदी इंग्लिश मीडियम का कोई मतलब यहाँ पर हम बहाना नहीं बना सकते कि इंग्लिश मीडियम वाले ज़्यादा प्रीलिम्स पास कर रहे हैं। मतलब कुल मिलाकर बात यह है कि कमियाँ हम में ढूंढने का प्रयास हमारे में ही करना है और सुधार भी हमें ही करना है। तो उस हिसाब से हम कोशिश ये करेंगे कि यदि हम आंसर राइटिंग नहीं करते हैं या गंदी आंसर राइटिंग करते हैं, एक अच्छी अप्रोच नहीं है, तो हम बनाते हैं उसके हिसाब से। अब जैसे मैं टॉपर्स इंग्लिश मीडियम के जो टॉपर्स हैं उनकी कॉपी वॉच करता हूँ, तो उसके अंदर मेरी कॉपी और उनकी कॉपी में दिन रात का अंतर है यार, वो बहुत अच्छा लिखते हैं इंग्लिश मीडियम में, इसलिए उनके अच्छे मार्क्स आते हैं। अब हिंदी मीडियम में जिन लोगों ने अच्छा लिखा है, जैसे शैलेंद्र इंडोलिया जी है, दो हज़ार चौदह और पंद्रह सोलह लगातार उन, मतलब लगातार उन्होंने तीन चार पाँच इंटरव्यू दिए हैं, तो मैंने उनकी कॉपियाँ देखी है। तो 2015 और 16 में शैलेंद्र इंडोलिया जी के जो मार्क्स जीएस में आए हैं, ऐसे पेपर में आए हैं, तो वो तो इंग्लिश मीडियम के बराबर नंबर आए। तो मतलब ऐसा आ सकते हैं, बिल्कुल पॉजिटिव आशावादी नजरिया रखना है कि आ सकते हैं। और आजकल इंटरव्यू में मैंने देखा है कि इंटरव्यू में हिंदी मीडियम के लोगों का यह कहना होता है कि इंटरव्यू में कहीं ना कहीं हमारे साथ अन्याय होता है। तो दोस्तों ऐसा नहीं होता। इस साल जैसे हम लोग, जैसे मैं हमारा ग्रुप था जिन्होंने आई इंटरव्यू दिया था हिंदी मीडियम से, तो उनके भी मतलब दो सौ भी आए हैं, एक सौ नब्बे भी आए हैं, एक सौ अस्सी भी आए हैं, कम भी आए हैं, मतलब दोनों चीज़ है। मतलब ऐसा कोई नहीं है कि आप में क्षमता होनी चाहिए लेने की, वो देते हैं। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे ज्ञान हो गया, ज्ञान की बातें बीच बीच में करनी भी चाहिए ताकि आप लोग मोटिवेट हो पाओ। जो न्यू एस्पिरेंट है, बिना कोई नकारात्मक एटीट्यूड या नकारात्मक थिंकिंग रखते हुए बिल्कुल पॉजिटिव वे में आप अपनी पढ़ाई को कर सको। तो ये हो गया नीतिशास्त्र के निर्धारक तत्व। अब हम बात करेंगे निजी संबंधों में नीतिशास्त्र क्या होना चाहिए। तो ये अभी हमने जो बात की, जो भी हमने अभी एक दो मिनट बात की थी UPSC के एग्जाम को लेकर किस प्रकार मोटिवेट होना चाहिए, तो ये निजी संबंधों में आता है। ठीक है, हम इसको एग्जाम्पल के रूप में समझ सकते हैं कि जैसे मेरा आप लोगों के साथ संबंध है, ये निजी संबंध में आएगा। ठीक है, तो मेरा संबंध कैसा होना चाहिए कि मैं क्या करूँ कि आप लोगों के सामने मैं एक एक अच्छी नैतिकता पेश करूं, यानी मेरा क्या कर्तव्य है आप लोगों के सामने। तो एक तो ये है कि देखो मैंने यहाँ पे जो बात की थी कि भाई जो मैं कहता हूँ कथनी और करनी में अंतर नहीं करूँ, कि जैसे मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं टाइम पर लेसन लेके आऊँगा, एथिक्स के लेसन आपको पढ़ाने वाला हूँ, तो अब मैं आज से या मैंने एक लेसन पहले भी बनाया, तो मैं अब मेरी कथनी और करनी में अंतर नहीं है। तो मतलब ये एक अच्छा मतलब विश्वास कायम होगा हम लोगों के बीच में, आपके बीच में, हमारे बीच में। तो ये निजी संबंध में आता है। ठीक है, ये निजी संबंध की नीतिशास्त्र यानी निजी संबंध की नैतिकता है। इसके अलावा जैसे हम क्या करते हैं कि मेरी भावनात्मक समझ कैसी होनी चाहिए या आप लोगों की भावनात्मक समझ कैसी होनी चाहिए, कि जैसे भावनात्मक समझ का एग्जाम्पल हम समझते हैं कि मुझे ये पता होना चाहिए कि आप लोगों की क्या डिमांड है, आप लोगों की समस्याएं क्या हैं, तो मैं इन सब समस्याओं को महसूस करके उसके अकॉर्डिंग ये लेसन बनाता हूँ ना, तो ये मेरी इमोशनल इंटेलिजेंस को दिखाता है कि किस प्रकार एक न्यू एस्पिरेंट है वो एग्जाम की तैयारी किस प्रकार उसको करनी चाहिए, उसके पास रिसोर्सेज की कमी रहती है, उसके पास कहीं ना कहीं सूचनाओं का अभाव रहता है। तो उसके हिसाब से यदि मैं अच्छे लेसन आप लोगों के सामने प्रोड्यूस कर पाता हूँ, आपको अच्छी हेल्प कर पाता हूँ, तो ये मेरी एक अच्छी इमोशनल इंटेलिजेंस को दिखा पाता है। इसके अलावा आप लोगों की इमोशनल इंटेलिजेंस को दिखाएगा कि किस प्रकार आप अपने आसपास के वातावरण को समझते हो, लोगों की भलाई के लिए काम करते हो, वंचित वर्ग के मतलब जो भी है आप हेल्प कर पाते हो, उनके इन्वायरमेंट का आप कैसे ख्याल रखते हो, तो ये आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस को दिखाता है। इसके अलावा जैसे हमें सत्य की राह पर चलना चाहिए, ये तो सत्य है कि यदि हम सच्चाई के रास्ते पर चलेंगे ना तो कहीं ना कहीं थोड़ा लेट हो जाए, लेकिन जो हाँ हमें चाहिए ना, जो परिणाम हमें सकारात्मक परिणाम चाहिए वो मिल जाते हैं और उसका जो फल होता है ना वो बहुत मीठा होता है, बहुत मतलब सुखद होता है। तो ये निजी संबंधों में हमें ऐसा करना चाहिए। इसके अलावा हमें क्या करना चाहिए, सिंपल लिविंग रखना चाहिए। जैसे भौतिकवाद को ज़्यादा मतलब ज़्यादा अपने आचरण में नहीं लाना है, ज़्यादा मतलब कोशिश ये करनी है कि सिंपल लिविंग कैसे कर सकते हैं कि जैसे हमारी पढ़ाई लिखाई है, ईमानदारी से हम अपनी पढ़ाई लिखाई करें, अच्छा खेलें, अच्छा कूदें, खुश रहें, तो ये सिंपल लिविंग रखोगे ना आप तो मतलब लाइफ में आप मतलब ज़्यादा आगे बढ़ोगे, अवसाद आपका दूर रहेगा, तनाव आपसे दूर रहेगा। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, कर्मशील बन सकते हो, सत्यनिष्ठ बन सकते हो, ईमानदार बन सकते हो, अपने संबंधों में वफादार बन सकते हो। जैसे जो भी आपके संबंध है, आप, आपके माता पिता के साथ संबंध है, पति पत्नी के जो संबंध है, उनमें निजी संबंधों में हम किस प्रकार ईमानदार रह सकते हैं, वफादार रह सकते हैं। आपने अपने आसपास देखा होगा जो लोग वफादार होते हैं ना, जो लोग मतलब अपने संबंधों को लेकर मतलब अच्छा आचरण करते हैं ना, उन लोगों का आप जीवन देखना कितना सुखद होता है, कितना उनकी हैप्पीनेस कितना ऊंचा होता है। तो ये मतलब हमें ये अपने आचरण में लाना चाहिए कि हम किस प्रकार सत्य के मार्ग में चल सकते हैं, अच्छे आचरण कर सकते हैं, अच्छे नैतिक गुणों को हम सीख सकते हैं, यदि हमें कुछ गलतियां तो उनको सुधार कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम साहस और नेतृत्व, ये एक बहुत बढ़िया पॉइंट है। मैं ये मानता हूँ कि मतलब निजी संबंध हो चाहे अपने आपके प्रोफेशनल संबंध हो, आप में साहस होना चाहिए। साहस कैसा होना चाहिए कि आप जो भी कार्य कर रहे हो ना तो किसी के मतलब किसी से नहीं डर रहे हो, आप में एक मतलब निडरता है, आप में एक निडरता है, अच्छी निडरता है, तो आप एक अच्छा अच्छा नेतृत्व भी प्रदान कर सकते हो, आप अच्छा ब्यूरोक्रेट बन सकते हो। जैसे मैंने ये चीज़ नोटिस की कि आईएएस के इंटरव्यू में जो मतलब एस्पिरेंट है ना, साहस रखते हैं, मतलब बोलने का साहस होता है या मतलब उनमें एक जज्बा दिखता है ना, तो उनको मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं। और प्रैक्टिकल लाइफ में भी आप देखते हो जो लोग साहसी होते हैं ना, वो लोग ज़्यादा ऊंचाई पर पहुँचते हैं। इसलिए मतलब ईमानदारी से मतलब साहस होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा प्रेम और करुणा, मतलब क्या है कि हम यदि इन्वायरमेंट के साथ या अपने आसपास जो जीव है उनके साथ में हम यदि प्रेम और करुणा रखते हैं तो एक हमारे के अंदर ही एक ऐसे नैतिकता का विकास होगा कि मतलब सभी लोगों के साथ फिर हमारा व्यवहार अच्छा होगा और उसका फ़ायदा हमें ही मिलने वाला है। व्यक्ति यदि व्यक्ति किसी से प्रेम करता है ना तो उसका फ़ायदा व्यक्ति को मिलता है। अच्छे दिमाग में अच्छे मतलब जो केमिकल्स होते हैं ना वो रिलीज होते हैं। तो कुल मिलाकर निजी संबंधों में नीतिशास्त्र के जो बिंदु है वो यहाँ पर हम जानने की कोशिश की। ऐसा क्वेश्चन आता है तो फिर अपनी शब्दावलियों में, अपनी लैंग्वेज में, अपनी सामान्य भाषा में इनको आप लिख सकते हो। और ये लेसन ऐसे भी हैं कि इन लेसन को पढ़ने में मज़ा आता है कि ये ये लेसन हमें एक अच्छे आचरण करने के लिए भी प्रेरित करते हैं। आगे हम देखेंगे जैसे इसमें क्या होता है कि निजी संबंधों में नीतिशास्त्र को यदि सही समझ लेना तो हमारा जीवन कैसा हो सकता है, खुशहाल हो सकता है। हम हम देखते हैं कि भूटान का एग्जाम्पल ले सकते हैं कि भूटान किस प्रकार मतलब अपना डेवलपमेंट करता है, किस प्रकार अपने उसने क्या किया है कि उन वहाँ के लोगों में ये है ना मतलब इन्वायरमेंट के प्रति एक Ethics डेवलपमेंट हो गया है। इसीलिए हम देखते हैं कि हैप्पीनेस इंडेक्स में भूटान इंडिया से आगे रहता है या भूटान और देशों से भी आगे रहता है, विकसित राष्ट्रों से आगे रहता है। उनके पास इतने संसाधन नहीं है, हो सकता है वो इतने अच्छे इकोनॉमिक पावर उनके पास नहीं है, लेकिन वो हैप्पीनेस के मामले में अन्य देशों से आगे है। क्यों आगे है? क्योंकि उन्होंने अपना डेवलपमेंट इस प्रकार बना लिया है, हैप्पीनेस का बना लिया है, Ethics को उन्होंने अपने आचरण में उतार लिया है। तो ये इस प्रकार इसका इस प्रकार निजी संबंधों में क्या हो सकता है, इंस्पायर पीपल, मतलब कोशिश ये करनी है कि आप उदाहरण बनाओ दूसरे लोगों के लिए, मतलब आदर्श बनाओ अच्छे कार्य करके। तो ये निजी संबंधों में नीतिशास्त्र था। आगे हम पढ़ेंगे सार्वजनिक संबंधों में नीतिशास्त्र क्या है। ऐसे क्वेश्चन तो बहुत ज़्यादा आते हैं कि सार्वजनिक संबंधों में नीतिशास्त्र को क्या पढ़ सकते हैं, किस प्रकार सार्वजनिक जीवन में ब्यूरोक्रेट की नैतिकता क्या होनी चाहिए, एक मतलब ब्यूरोक्रेट के अलावा यदि जनप्रतिनिधि है उसकी क्या मतलब नीतिशास्त्र या नैतिकता हो सकती है। तो पब्लिक लाइफ में हम इसको पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले ये होता है कि सार्वजनिक जीवन में नीतिशास्त्र का संबंध जब हम देखते हैं तो व्यवहार में कैसा होना चाहिए कि जो भी कार्य हम करते हैं तो वो क्या होना चाहिए, संविधान व कानून का अनुसरण करते हुए होना चाहिए। मतलब कानून के दायरे से बाहर हम कार्य नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जो भी संविधान में रूल एंड प्रोसीजर है उनको हमें फॉलो करना होता है। जब भी एग्जाम में आए तो एग्जाम में भी यही पॉइंट लिखना कि सार्वजनिक जीवन से संबंधित कोई क्वेश्चन आए तो उसमें बस नियम और कानूनों का हमें पालन करना है, निश्चित रूप से पालन करना है, ठीक है। अब देखो ये नियमों का और संविधान का कानून का जो अनुसरण है ना वो अलग अलग व्यक्तित्व पर डिपेंड करेगा कि किस व्यक्ति का कैसा मतलब करेक्टर है, मजबूत करेक्टर है या मतलब वो कायर है या निडर है, मतलब उस हिसाब से अलग अलग पॉइंट बनेंगे इसके, ठीक है। इसके अलावा मतलब आचरण कैसा होना चाहिए, न्याय और निष्पक्ष होना चाहिए, जस्ट एंड फेयर, यानी किसी के साथ हमें भेदभाव नहीं करना है। हम आजकल देखते हैं कि ब्यूरोक्रेसी में या कहीं ना कहीं राजनीति में भाई भतीजावाद ऐसी समस्याएं प्रमुख रूप से देख सकते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। हमें क्या करना है, जो भी हमें डिसीजन लेना है वो न्याय और जस्ट एंड फेयर के हिसाब से होना चाहिए। इसके अलावा जिम्मेदारी लेनी है, जो भी हमें कार्य दिया गया है उसको मतलब एक डेडिकेशन के साथ उसको पूरा करना है, हमें जवाबदेही बनना है, मतलब जो भी हमें काम दिया गया है जनता के प्रति, आम जनता के प्रति या वंचित वर्ग के प्रति हमें एक जवाबदेहता के साथ कार्य करना है। इसके अलावा हमें जवाबदेहता किसके प्रति होना है, जनप्रतिनिधियों के प्रति हमें जवाबदेह बनना है। जैसे हम IAS या आईपीएस बनते हैं तो फिर ये नहीं है कि हम सबसे बड़े ऊपर हो गए, हम तो सब कुछ हो गया, हमारे पास बहुत पावर आ गया, ऐसा नहीं होता। हमारी बहुत सारी जवाबदेहता और जिम्मेदारियां होती है किनके प्रति, जो हमारे जनप्रतिनिधि होंगे, सांसद होंगे, एमएलए होंगे, उनके जो कार्य होते हैं वो हमें मानने पड़ेंगे। क्यों मानने पड़ेंगे भाई, जनता ने उनको चुनकर भेजा है और हम कौन है, हम जनता की सेवा के लिए बने, तो वो यदि ये हमें कोई लीगल कार्य करने के लिए बोलते तो हम वहाँ पर मना नहीं कर सकते, हमें वो कार्य करने होते हैं। इसके अलावा हम जनता के प्रति जवाब दें, भाई हमें ब्यूरोक्रेसी में हम जनता के सेवक हैं, तो जनता के सेवक है तो जनता के लिए हमें कार्य करना होगा, तो हम उनके प्रति जिम्मेदार है, जवाबदेह हैं। इसके अलावा सरकार और मीडिया के प्रति भी हम अलग अलग वे में जिम्मेदार और जवाबदेह होते हैं। इसके अलावा इंटीग्रिटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो भी हम कार्य करते हैं ना वहाँ पे हमें सत्यनिष्ठ होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि हम भ्रष्टाचार के मार्ग पर चलकर अपने ही स्वार्थों में लगे रहें और लोकतंत्र और लोकहितों को हम इग्नोर कर दें, ऐसा नहीं करना है। इसके अलावा ईमानदारी को बढ़ावा देना है, यानी कोशिश ये करनी है कि यार ईमानदारी बोलते हैं ना कि ईमानदारी सबसे बेस्ट पॉलिसी है, उसी को हमें आचरण में लाना है, उसी को प्रैक्टिकल में लाना है। आजकल हम देखते हैं कि भ्रष्टाचार की समस्याएं आम बात हो गई है, लेकिन यार ये बात भी सत्य है कि अच्छे ब्यूरोक्रेट ही देश को चला रहे हैं।
इनकी जो नौकर, अच्छे नौकरशाह है ना, उनको देश के हम धमनी बोलते हैं। ऐसी समस्या आती है, मतलब हम जानते हैं कि कोई भी संस्था या कोई भी व्यक्ति परफेक्ट नहीं होता, उसको समय के अनुसार बनाना पड़ता है, ये हम सब लोगों की जिम्मेदारी है। तो मतलब भ्रष्टाचार ऐसी आम बात है, लेकिन ये इतना इतना नहीं है कि सब चारों तरफ भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार है, ऐसा होता ना तो फिर देश चल नहीं पाता। तो मतलब हमें इनका रोना नहीं रोना है कि ये हो रहा है वो हो रहा है, हमें पॉजिटिव चीज़ों की ओर देखना है कि पॉजिटिव क्या हो रहा है, ठीक है, और जो नेगेटिव उसको समय के साथ हमें सुधार करना है। इसके अलावा हमें क्या करना है, दृढ़ निश्चय बनना है, कमिटमेंट हमें दिखाना है कि जो भी कार्य हमने लिया ना उसको बस अब तो मैं बोलता ना वो किसी के नहीं सुनने वाला हूँ, अब तो ये काम करके ही दिखाना है मुझे, ठीक है। आगे पॉइंट है नैतिक मापदंड और आचरण हमारा कैसा होना चाहिए। जैसे मतलब ब्यूरोक्रेट के लिए ऑलरेडी नैतिक संहिता और मतलब ऐसी बनी हुई है ना, code of conduct, code of ethics already बनी हुई है, तो उनका हमें रियली में प्रैक्टिकल वे में उसको फॉलो करना है। इसके अलावा राष्ट्र हितों को प्राथमिकता देनी है, सरकारी नीतियों की हमें आलोचना बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि हमें खुद हम सरकार में आकर काम करने वाले तो आलोचना कैसे कर सकते हैं। याद रखना मेंस के अंदर भी कोशिश ये करनी है कि हमें सरकारी आलोचना डायरेक्ट वे में आलोचना नहीं करनी है, लेकिन आपको लगता है कि हाँ आलोचना के बजाय ये करके इसमें ये भी हो सकता था, इसमें ये भी सुधार हो सकता था, आप उसको थोड़ा सा वैल्यू ऐड कर सकते हो, लेकिन डायरेक्टली ऐसे मतलब हमें कोशिश करनी, क्रिटिसिज्म उसका नहीं करना है। और इंटरव्यू में तो ये विशेष तौर पर ध्यान रखना है कि हमें डायरेक्टली सरकार की आलोचना नहीं करनी, इसके बजाय पॉजिटिव स्टेप ये लेना है कि हाँ सर ये भी बहुत बढ़िया है, लेकिन इसमें ये होता तो और भी अच्छा होता, ऐसा पॉजिटिव वे में हमें बोलना है। इसके अलावा हम देखेंगे साहसी नेतृत्व है, ये तो मतलब एक ब्यूरोक्रेसी का एक मतलब हम जानते हैं, आप अपने आसपास मतलब ऐसे ब्यूरोक्रेट या नौकर साहब को देखो कि जो साहस रखते हैं वो अपने जीवन में मतलब एक अलग ही मुकाम हासिल करते हैं, लोगों की भलाई के लिए मतलब अलग ही रास्ता अपनाते हैं, वो वो किसी से नहीं डरते हैं, वो अपने जो कार्य को है ना संविधान के अनुसार कानून नियमों के अनुसार निडरता के साथ करते हैं और भ्रष्टाचार में भी शामिल नहीं होते हैं। इसके अलावा उनकी जो इमोशनल इंटेलिजेंस होता है वो बहुत हाई होता है, वो मतलब किस प्रकार मतलब लोगों की भलाई के लिए कार्य करते हैं कि वो लोगों की भावना को समझते हैं और उसके अनुसार डिसीजन लेते हैं। तो ये हमने पढ़ा सार्वजनिक संबंधों में नीतिशास्त्र। इसके अलावा जैसे ऐसे डायग्राम भी आप बना सकते हो कि सार्वजनिक जीवन में सार्वजनिक जीवन में नैतिकता संबंधी नोलन समिति के सात सिद्धांत। देखो ये है ना, ये मतलब सेकंड ईयर सी नैतिकता वाली रिपोर्ट में बताया गया है, बाकी अन्य किताबों में आपको मिल जाएगा। तो उसमें सात सिद्धांत बताए गए हैं, निस्वार्थता, सत्यनिष्ठा, जवाबदेही, ईमानदारी, वस्तुनिष्ठता, खुलापन, नेतृत्व है। तो यहाँ पर मुझे नहीं लगता अलग अलग शब्द आप लोगों को बताने चाहिए। और आगे जैसे हम आगे बढ़ेंगे ना तो इनकी सबकी शब्दावलियों का अर्थ भी जानेंगे, क्योंकि एग्जाम में हो सकता है जैसे सत्यनिष्ठा का कोई डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाए, निस्वार्थता का क्वेश्चन आ जाए, या जवाबदेहिता का डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाए। तो लेकिन एग्जाम में ऐसे डायग्राम जरूर बनाना आपको, है ना, ऐसे पाई चार्ट, फ्लो चार्ट जरूर बनाना है। यहाँ पे खुलापन का मतलब है पारदर्शिता, नेतृत्व आप जानते हो, वस्तुनिष्ठता मतलब होता है मतलब वही है ना, भेदभाव नहीं करना, एकदम जो भी है ईमानदारी से करना, ठीक है। आगे फिर इसमें दिया हुआ है कि नीतिशास्त्रीय दृष्टिकोण क्या होती है, इथिकल अप्रोच क्या होती है। तो इथिकल अप्रोच में हम जानते हैं कि जब हम क्वेश्चन लिखेंगे ना तो उसके अंदर बीच बीच में हम इथिकल अप्रोच लेके आएंगे, किस प्रकार हमें डिसीजन लेना चाहिए, किस प्रकार हमें नैतिक दुविधा से बचने के लिए इथिकल मतलब जो है ना जो भी सोल्यूशन है उसको अपनाना चाहिए। तो यहाँ पर जैसे नीतिशास्त्रीय दृष्टिकोण की बात करें तो प्रमुख रूप से दृष्टिकोण एक है परिणामवादी दृष्टिकोण, यानी जो भी हम कार्य करते हैं उसका परिणाम क्या होता है, यानी उसका परिणाम यदि अधिकतम लोगों को लाभ पहुंचाएगा ना तो वो डिसीजन आपका सही है। कौन कहते हैं ये बात? ये उपयोगितावाद कहता है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ। ये उपयोगितावाद ऐसा कहता है कि आप कोई भी काम करते हो और उसका फायदा यदि अधिकतम लोगों को मिलता है, यानी अधिकतम लोग उससे लाभान्वित लाभान्वित होते हैं या सुखी होते हैं, तो वो आपका डिसीजन क्या है, सही है। ये किसने बोला? बेंथम और जेम्स मिल ने बोला। इसी प्रकार सुखवाद है, मतलब सुखवाद ये बोलता है कि मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सुखों को बढ़ाने वाला कार्य करना चाहिए, लेकिन ये जरूरी नहीं है सब पर लागू होता है। यदि इसकी आलोचना करें तो हम बोलेंगे फिर अल्पसंख्यक लोग कहाँ जाएंगे, तो इसके हिसाब से उपयोगितावाद को हम खारिज कर देंगे। तो अलग अलग जगह हम अलग अलग इस्तेमाल करेंगे, अलग अलग सिद्धांतों का इस्तेमाल करेंगे। तो ये है उपयोगितावाद। इसके अलावा एक कर्तव्यवादी दृष्टिकोण है, ये बहुत अच्छा दृष्टिकोण है, इसको इंग्लिश में डिओंटोलॉजिकल बोलते हैं। ये कांट के द्वारा दिया गया है। इसमें क्या कहते हैं कि मतलब आप जो भी करो ना, वो आपका जो जो भी कर्तव्य करते हो वो नैतिक होना चाहिए। मतलब आप जो भी काम करो वो नैतिक काम करो, ठीक है, तो उसका परिणाम भी नैतिक होगा। ये कौन मानता है? कांट मानता है। तो इसको हम एग्जाम में जैसे कोई भी जहाँ पे नैतिक दुविधा होगी या डिलेमा होगा, वहाँ पे हम बोलेंगे भाई कांट ने ये कहा है कि आपका कार्य नैतिक होना चाहिए, और यदि आप कोई नैतिक कर्तव्य कर रहे हो ना तो आप उसका परिणाम भी नैतिक होगा और वो काम भी अच्छा होगा, ठीक है। इसी प्रकार हम इस थ्योरी से हम गांधी जी को भी गांधीवाद में पढ़ते हैं कि आपकी साध्य और साधनों की पवित्रता होनी चाहिए, तो आपका कार्य भी क्या होगा, पवित्र होगा। मतलब आपके यदि साधन पवित्र होंगे ना तो आपका साध्य भी पवित्र होगा। ये किसने कहा? गांधी जी ने कहा। जबकि कांट ने कहा, क्या कहा कि आपका कर्तव्य है ना पवित्र होना चाहिए। गांधी जी ने दोनों को पवित्र माना है, जबकि कांट ने किसको माना है? कर्तव्य को पवित्र माना है। तो ये इसको भी हम एग्जाम में बाद में जब कोई मॉडल आंसर लिखेंगे ना तो उसमें अप्लाई करेंगे इनको, तब जाके समझ में आएगा। इसके अलावा अगला है सद्गुण नीतिशास्त्र, वर्च एथिक्स। वर्चू एथिक्स क्या है? तो इसमें क्या है कि जो अच्छा चरित्र वाला व्यक्ति होता है ना तो उसका कार्य भी क्या होगा, अच्छा ही होगा। मतलब ये मान के चलता है कि जिसका करेक्टर अच्छा है ना तो उसका काम भी अच्छा होगा, ठीक है। इसके अलावा अगला है पर्यावरणीय नीतिशास्त्र। तो पर्यावरणीय नीतिशास्त्र में क्या है कि जब भी हम कोई भी कार्य करते हैं ना तो इन्वायरमेंट को भी एक स्टेक होल्डर मानना है कि हमारा डेवलपमेंट कैसा होना चाहिए, सस्टेन डेवलपमेंट होना चाहिए, जिसमें हम पर्यावरण को भी शामिल करें, भावी पीढ़ी को भी शामिल करें। तो ये हमारा पर्यावरणीय नीतिशास्त्र होता है कि हम जीवों के प्रति हमारा व्यवहार कैसा होता है। इसके अंदर कुछ मूल्य होते हैं जैसे सहधारणीयता, सह-अस्तित्व, संरक्षण, पर्यावरण केंद्रित समग्रता। मतलब जो भी हो, जो भी कार्य हम करते हैं उसको टोटलिटी में देखें, व्यापकता में देखें, तभी मतलब अच्छा मतलब विकास हो पाता है, तभी मतलब ह्यूमन हैप्पीनेस की ओर जा पाता है। आगे हम देखेंगे कि नीतिशास्त्रीय मानकों के स्रोत क्या होते हैं, कि जो भी नीतिशास्त्रीय मानक होते हैं ना उनके स्रोत क्या हो सकते हैं। तो ये जो टॉपिक हमने पहले पढ़े थे उसी का आगे थोड़ा सा विस्तार है कि उपयोगितावादी दृष्टिकोण के अनुसार हम बता सकते हैं कि नीतिशास्त्रीय मानकों के स्रोत क्या हो सकते हैं। कुछ राइटवादी अप्रोच है, यानी अधिकारवादी अप्रोच होती है, निष्पक्षता व न्याय दृष्टिकोण है, आम भलाई का दृष्टिकोण है, सद्गुण का दृष्टिकोण है। ये सिंपली यहाँ पर पॉइंट है, लेकिन जब हम आंसर राइटिंग करेंगे ना तो इनको अप्लाइड करते चलेंगे, तब ज़्यादा आगे जाके समझ में आएगा। इसके अलावा ये क्वेश्चन बहुत बार आया कि नीतिशास्त्र और विधि और कानून में क्या संबंध है, यानी नीतिशास्त्र और विधि के अंदर क्या संबंध है या नीतिशास्त्र और कानून के मध्य क्या संबंध है। तो यहाँ पर हम दो तीन चीज़ें लेकर चलेंगे साथ में।
सबसे पहले तो ये देखेंगे नीति नीतिशास्त्र और विधि के क्या संबंध है। तो इसका डायग्राम ये बनेगा भाई, नीतिशास्त्र व्यापक है, विधि उसका एक रूप है, ठीक है। नीतिशास्त्र काफ़ी बड़ा व्यापक है और विधि एक उसका एक पार्ट है, ऐसा मान सकते हैं कि विधि इसकी तुलना में कम व्यापक है। तो पहले तुलना करें तो तुलना में ये हो जाएगा कि वे नीतिशास्त्र व्यापक है जबकि विधि संकीर्ण है, ये मतलब छोटी है। इसके अलावा नीतिशास्त्र अनिवार्य नहीं है, मतलब मानो तो मानो, नहीं मत मानो, वो आप पर डिपेंड करेगा। लेकिन कानून क्या क्या करना पड़ेगा, ये अनिवार्य है, इसको फॉलो करना पड़ेगा, और फॉलो नहीं करेंगे तो फिर दंड की शक्ति है। तो इसमें दंड की शक्ति का अभाव है नीतिशास्त्र में, जबकि कानून में क्या है, दंड की शक्ति अनिवार्य है। इसके अलावा नीतिशास्त्र आदर्श होते हैं, मतलब सिद्धांतिक रूप में, जबकि कानून प्रैक्टिकल रूप में होते हैं, यानी यथार्थ रूप में होते हैं, सच्चाई के साथ होते हैं, ठीक है। इसके अलावा यदि हम बात करें, जैसे ये तो उन दोनों की तुलना हो गई कि नीतिशास्त्र और विधि के मध्य क्या संबंध है, तो मतलब संबंध यहाँ पे तो हमने तुलना की कि एक दूसरे से अलग अलग है, लेकिन एक्चुअल में फिर क्या होता है कि नीतिशास्त्र और विधि एक दूसरे के पूरक भी है, ठीक है। पूरक कैसे है, जैसे कुछ प्राचीन समय में हम देखते हैं कि नीतिशास्त्र, प्राचीन समय की कोई नीतिशास्त्र है कैसी है कि हम देखते हैं कि हमारे जो हमारा दर्शन है, जो हिंदुस्तानी दर्शन है, उसमें क्या पहले क्या कहा गया था, अलग अलग धर्मों में, जैसे जैन धर्म, बौद्ध धर्म, अलग अलग धर्मों में हम पढ़ते हैं तो क्या बोलते हैं कि अहिंसा अपनानी है, या जीवों के प्रति हमें सही से ध्यान रखना है, या इन्वायरमेंट के प्रति हमें हमारा जो कर्तव्य बनता है उसको सही से निभाना है। तो आजकल हमने क्या कर दिया, कानून बना दिया है, ठीक है। जो पहले की नीतिशास्त्र था ना, उसको क्या कर दिया हमने, पहले की नीतिशास्त्र और नैतिकता को हमने कानून रूप दे दिया। जैसे एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल लिख रहा हूँ ना, तो ऐसा डायग्राम बनाना है आपको, ठीक है। जैसे इसमें क्या है कि नीतिशास्त्र और विधि क्या है, एक दूसरे की यहाँ पे पूरक दिखाई दे रही है, यानी कुछ विधि नीतिशास्त्र है, कुछ निधि नीतिशास्त्र विधि है। तो यहाँ पे ऐसा डायग्राम बनाना है किसमें, जहाँ पर एक दूसरे के पूरक के रूप में हो ना। तो इसमें एग्जाम्पल दे देना इन्वायरमेंट एथिक्स का, ठीक है। उसमें क्या लिखना है कि पहले ये होता था कि हमारे दर्शन में केवल एक गाइडलाइन थी कि भाई हमें इन्वायरमेंट की रक्षा करनी है, महिलाओं को सम्मान करना है, लेकिन अब क्या कर दिया हमने, कानून बना दिया। तो नीतिशास्त्र और विधि यहाँ पर क्या हो गई, दोनों एक दूसरे की पूरक है कि पहले की जो नीतिशास्त्र थी ना, आज विधि बन गई है, आज कानून बन गया है। तो उसके अंदर आप ये डायग्राम इस्तेमाल करना। क्वेश्चन आए ना, <clears throat> सॉरी, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए कि नीतिशास्त्र और विधि में क्या संबंध है, तो उसमें पहले तो ये बता देना कि आप ये बता सकते हो कि नीतिशास्त्र और विधि एक दूसरे की पूरक है, उसमें आपने ये एग्जाम्पल बता दिया, ये डायग्राम बता दिया। फिर आप बता सकते हो कि नहीं दोनों में अंतर भी है, तो ये अंतर हमने अभी बात की, अंतर भी बता देना, और उसके अंदर ये डायग्राम बना बनाना है। यहाँ पे नीतिशास्त्र और विधि का ये डायग्राम बनाना है और इसके अंदर एक एग्जाम्पल समझाना है। क्या समझाओ कि जैसे हम धारा तीन सौ सतहत्तर का लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं कि भाई नीतिशास्त्र और विधि अलग अलग भी हो सकती है। कैसे हो सकती है, अब देखो हमारे यहाँ क्या किया है, विधि के अनुसार या कानून के अनुसार धारा तीन सौ सतहत्तर पहले थी, उसको अब इनवैलिड घोषित कर दिया है। और यहाँ पे आशा करता हूँ कि धारा तीन सौ सतहत्तर सबको मालूम है। तो ये मतलब धारा तीन सौ सतहत्तर अप्राकृतिक जो यौन संबंध है या मतलब जो भी लेस्बियन वगैरह उनसे रिलेटेड है, तो इनको आप थोड़ा सा देख लेना धारा तीन सौ सतहत्तर को। तो इसको आप इनवैलिड घोषित कर दिया है, क्योंकि ये एक व्यक्ति को मतलब बहुत सारे लोगों के जो मानव अधिकार थे उनका हनन कर रही थी ये धारा, तो इसको हटाना बहुत सही है। और मेरे विचार में भी इसको हटाना बहुत सही रहा, मतलब बहुत लोगों के साथ इसमें अन्याय हो रहा था। लेकिन समाज की नज़र में क्या अभी भी मतलब अनैतिकता है, मतलब जो लेस्बियन है, गे है, जितनी भी चीज़ें हैं ना, समाज की नज़र में उन सही नहीं है। तो यहाँ पे नीति और विधि क्या है, अलग अलग है। सामाजिक नैतिकता के अनुसार धारा तीन सौ सत्तर अभी भी बनी रहनी चाहिए थी, जबकि विधि के अनुसार, कानून के अनुसार, संविधान के अनुसार क्या है, मतलब इनवैलिड है, ठीक है। तो एक दूसरे की यहाँ विपरीत रूप में। एक और एग्जाम्पल हम यहाँ पे लेंगे सबरीमाला वाला। तो वहाँ के स्थानीय जो लोग कहते हैं उनकी धार्मिक नैतिकता ये कहती है कि सबरीमाला में मतलब कुछ एक विशेष आयु की महिलाओं को प्रवेश नहीं दिया जाना चाहिए क्योंकि मंदिर ऐसा है, जबकि कानून क्या कहता है, नहीं भाई किसी को मतलब भेदभाव नहीं करना है। तो यहाँ पर धार्मिक नैतिकता वर्सेज विधि अलग अलग है। तो ये बात अच्छी तरह से आप लोग समझ गए होंगे। एक बार दोबारा से इसको देखते हैं। देखो ये थोड़ा कम समझ में आया होगा, थोड़ा सा थोड़ा सा टफ भी है, जटिल भी है। सबसे पहले जब भी क्वेश्चन आए कि नीतिशास्त्र और विधि में क्या संबंध है, तो हमें सबसे पहले ये बताना है कि भाई नीतिशास्त्र और विधि एक दूसरे की पूरक है। प्राचीन समय में जो नीतिशास्त्र था ना, आज विधि का रूप ले चुका है। वहाँ पे ये डायग्राम बनाना और ये एग्जाम्पल देना, ठीक है। बाद में क्या करना है कि नहीं, फिर फिर ये तो दे दिया आपने एग्जाम्पल, दूसरा ये एग्जाम्पल देना है कि नहीं नीतिशास्त्र और विधि में क्या है, अलग अलग भी है, मतलब अलग अलग हम तुलना भी कर सकते हैं। उसमें फिर ये एग्जाम्पल देना और उसमें अलग अलग भी दिखा देना, उसमें सबरीमाला वाला धारा तीन सौ सत्तर वाला एग्जाम्पल दे देना है। तो कुल मिलाकर आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे नीतिशास्त्र और विधि क्या है, क्या इनमें संबंध है। आगे हम देखने वाले हैं कि इस टॉपिक से UPSC के एग्जाम में जो क्वेश्चन आए हैं उनके मॉडल आंसर क्या हो सकते हैं और एक आंसर का फॉर्मेट क्या हो सकता है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे क्वेश्चन को देखते हैं कि सार्वजनिक जीवन के आधारित सिद्धांत क्या है, आधारिक सिद्धांत क्या है, यूनिवर्सल जो जो भी सिद्धांत है, इनमें से किन तीन सिद्धांतों को उपयुक्त उदाहरणों के साथ आपको बताना है कि सार्वजनिक जीवन के आधार आधारिक सिद्धांत क्या है, इनमें से किन तीन सिद्धांतों को उपयुक्त उदाहरणों के साथ बताना है। ये क्वेश्चन है ना 2019 में आया है, ठीक है, और ऐसा ही सेम ही क्वेश्चन, लगभग सेम ही प्रकृति का क्वेश्चन 2018 में आया है। सॉरी, सिविल सेवाओं के संदर्भ में सार्वत्रिक प्रकृति के यूनिवर्सल नेचर तीन आधारिक सिद्धांतों का कथन कीजिए, मूल्यों का कथन कीजिए और उनके महत्व को उजागर कीजिए। मतलब ये दोनों ही क्वेश्चन आप देखना, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखोगे, दोनों फर्स्ट एक क्वेश्चन आए, यानी लगातार एक क्वेश्चन रिपीटेड हुआ है। मैंने भी ये चीज़ नोटिस की कि Ethics के पेपर में क्या है, मतलब ज़्यादा कुछ है नहीं। आप है ना, ये मेरी गारंटी है, पाँच दिन पढ़ गया ना बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हो, ना पाँच या दस दिन पढ़ गए, मैक्सिमम दस दिन पढ़ गए आप है ना जो हाईएस्ट मार्क्स आते हैं ना वो ला सकते हैं। क्योंकि Ethics का पेपर है ना एक तो बहुत छोटा है, छोटा सिलेबस है और क्वेश्चन यहाँ पर रिपीटेड बहुत ज़्यादा है। जैसे ये क्वेश्चन रिपीटेड है, इमोशनल इंटेलिजेंस तो लगभग हर साल पूछते हैं पूछते हैं, मूल्य वाले क्वेश्चन हर साल पूछते हैं। केस स्टडी में भी ऐसा कुछ नहीं है कि उनको कोई ज़्यादा बना, हमें परफेक्शन उसमें बनना है, वो भी हम आने वाले लेसन में सीखेंगे। तो इस क्वेश्चन को कैसे हैंडल करते हैं, ये दोनों लगभग सेम क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इनका आंसर भी एक ही बनाने की कोशिश की है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, आपको आंसर का मॉडल भी समझाऊंगा कि किस प्रकार आपको आंसर राइटिंग करनी चाहिए। देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो क्वेश्चन को तोड़ो। सबसे पहले क्वेश्चन की डिमांड क्या है कि सार्वजनिक जीवन में आधारिक सिद्धांत क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे आधारिक सिद्धांत क्या है उसको हमें पकड़ लिया, पकड़ लेना है, या इसको पकड़ लेना है कि यूनिवर्सल नेचर में होना चाहिए। कौन सी, मतलब जो भी सिविल सेवा के आधारभूत सिद्धांत है ना, जो वैश्विक स्तर पर लागू होते हैं, यानी हर समाज में हर देश में लागू होते हैं, उनके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। और यहाँ पर तीन सिद्धांत हमें बताने हैं, एग्जाम्पल सहित बताने हैं। तो क्वेश्चन की डिमांड यही है, उसके महत्व को हमें बताना है, ठीक है। क्वेश्चन की डिमांड क्या है, मूल सिद्धांत क्या है, तीन सिद्धांतों को हमें परिभाषा एग्जाम्पल के साथ प्रैक्टिकल रूप में उसको बता देना है। ये क्वेश्चन हमने पढ़ लिया, तोड़ लिया इसको, ठीक है। क्वेश्चन के बाहर डिमांड से मैं बाहर नहीं जाना, डेढ़ सौ वर्ड का क्वेश्चन है, मतलब फटाक से हो जाना चाहिए, ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगाना है। तो सबसे पहले देखो उत्तर प्रारूप ये रखना है आपको, ठीक है। उत्तर प्रारूप में ये रखना है। सबसे पहले आपको एक अच्छा सा इंट्रो लिखना है, ठीक है। फिर बॉडी पार्ट आएगा इसका, बॉडी पार्ट में हमें क्या लिखना है, और लास्ट में क्या होगा, कंक्लूजन होगा, निष्कर्ष होगा लास्ट में, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन को कोशिश करना है दो तीन लाइन में आप लिख दो, ठीक है। यही इसमें करना है। कंक्लूजन में क्या लिखना है, दो तीन लाइन लिखनी है, ठीक है। दो तीन लाइन में आपका इंट्रोडक्शन होना चाहिए, दो तीन लाइन में आपका कंक्लूजन होना चाहिए। और ये बताता हूँ कि इंट्रो में क्या करना चाहिए। एथिक्स वाले क्वेश्चन में कोशिश ये करनी है कि इंट्रो में जो क्वेश्चन पूछा गया ना, जैसे कोई नैतिकता पूछी है तो नैतिकता की परिभाषा लिखनी है, नीतिशास्त्र पूछा तो नीति शास्त्र की परिभाषा लिखनी है, सत्यनिष्ठा पूछा तो सत्यनिष्ठा की परिभाषा लिख देनी है। ज़्यादातर हमें कोशिश करनी है कि सत्यनिष्ठा ऐसे मतलब काम बन जाएगा कि परिभाषा से क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। या फिर कोई रिपोर्ट हो, इंडेक्स हो, मतलब एथिक्स की कोई रिपोर्ट आई हो, जैसे कोई करप्शन का क्वेश्चन हो तो वहाँ पे करप्शन वाली इंडेक्स हम रिपोर्ट से शुरू कर देंगे। मतलब अलग अलग मॉडल आंसर में अलग अलग इंट्रो बन जाएगा। ऐसा ही हमें क्या करना है, जो निष्कर्ष है उसमें क्या करना है, निष्कर्ष में एक बात ध्यान रखना है, तीन चार चीज़ें बात याद रखनी है कि क्या रखना है कि आपको पॉजिटिव लिखना है, सकारात्मक लिखना है, मतलब भविष्य उन्मुखी लिखना है, और इसमें हमें संविधान, समाज, आम जनता, वंचित वर्ग, मीडिया, एनजीओ सबको जोड़ देना है। मतलब एक हिसाब से अच्छा निष्कर्ष हमें लिखना है। आगे हम देखेंगे बॉडी पार्ट कि मतलब हमें तीन पार्ट ध्यान रखने हैं। सबसे पहले इंट्रो पार्ट, बॉडी पार्ट और कंक्लूजन पार्ट। इंट्रो पार्ट और निष्कर्ष पार्ट सबका लगभग हर कोई जानता है लिखना कैसे लिखना है, ठीक है। मेन जो बॉडी पार्ट होता है वो क्या होता है, वो होता है क्वेश्चन के क्या डिमांड है। तो यहाँ पे क्वेश्चन के क्या डिमांड है कि हमें तीन सिद्धांत लिखने हैं और तीन सिद्धांतों के उदाहरण सहित हमें प्रैक्टिकल वे में समझाने हैं कि कौन से यूनिवर्सल नैतिक सिद्धांत हैं जो कि सार्वजनिक लाइफ में या सिविल सेवा में काम आते हैं। तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन की फॉर्मेट समझ लेना कि एक अच्छा सा इंट्रो लिखना है, बॉडी पार्ट में जो क्वेश्चन में पूछा गया उस डिमांड को पूरा करना है और निष्कर्ष में पॉजिटिव वे में उसको लास्ट में खत्म कर देना है कि जो भी समस्या थी वो समाधान इसमें निष्कर्ष में दिखाई देता है। तो यही हम करेंगे जो हमने अभी थ्योरी पढ़ी ना कि किस प्रकार जो भी हमने ऊपर जो लेसन पढ़ा है उस थ्योरी को यहाँ पर प्रैक्टिकल वे में अप्लाई कर देना है। जैसे क्वेश्चन की डिमांड क्या थी, यूनिवर्सल सिद्धांत। तो सिद्धांत क्या है, ये यूनिवर्सल सिद्धांत क्या है, ये प्रकृति में सार्वभौमिक नियम है और कानून होते हैं जो विश्व के अधिकांश समाज व समुदाय में लागू होने चाहिए। मतलब जो बेसिक जो ब्यूरोक्रेसी के सिद्धांत होते हैं ना वो हर समाज में एक जैसे होते हैं। जैसे कौन से, सत्यनिष्ठा, करुणा, साहस, सहिष्णुता, निस्वार्थता आदि।
तो ये अच्छी सी परिभाषा हो गई क्वेश्चन की डिमांड के हिसाब से। बाद में बॉडी पार्ट में हमने अभी बात की कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया उसी को हेडिंग बना लेना है और उसी को फिर क्या करना है, बॉडी पार्ट में लिख देना है। जैसे यहाँ पे क्या है, सार्वजनिक जीवन या सिविल सेवा से संबंधित तीन प्रमुख यूनिवर्सल सिद्धांत कौन से हैं। जैसे मैंने तीन से, आप अपने हिसाब से जो भी यूनिवर्सल सिद्धांत हो वो ले सकते हो। मैंने यहाँ पर अलग तरीके से तीन सिद्धांत लेने की कोशिश की है। जैसे सत्यनिष्ठा, सत्यनिष्ठा क्या है? सत्यनिष्ठा मूल्य और नैतिकता को सत्यनिष्ठा कहते हैं, यानी सार्वजनिक जीवन में अपने कथनों और कर्तव्यों में ईमानदारी व सुशक्ति बनाए रखना ही सत्यनिष्ठा है। आप सत्यनिष्ठा की अपनी परिभाषा लिख सकते हो, जो भी आप समझते हो ना उसको इसके हिसाब से। अब इसमें जो एग्जाम्पल आपको देने हैं कि सत्यनिष्ठा के, जैसे हमारे को सार्वजनिक जीवन के एग्जाम्पल देने हैं, जैसे ई श्रीधरन, भारतीय मेट्रोमैन, इनकी सत्यनिष्ठा क्या थी कि वो किस प्रकार है ना, जो भी कार्य हाथ में लेते थे ना, जैसे मेट्रो निर्माण का जो भी प्रोजेक्ट हाथ में लेते थे, चाहे दिल्ली बेंगलोर, जो भी उन्होंने कार्य सफलतापूर्वक किया है, वहाँ मतलब एक तरह से वो क्या करते थे, अपने कार्य के प्रति डेडिकेशन और सत्यनिष्ठ थे कि वो समय से पूर्व वहाँ पर आते थे और मतलब समय के अनुसार ही फिर अपना काम समेट के फिर अपने घर जाते थे, यानी उनकी अच्छी ईमानदारी का एक एग्जाम्पल हम यहाँ दे सकते हैं। इसके अलावा जैसे हाल ही में एग्जाम्पल एक न्यूज़ पेपर में आया था कि अभी 2016 बैच के आईएएस अधिकारी सौम्या पांडे अभी मतलब माँ बनी है, लेकिन उनको माँ बने अभी 10-15 दिन हुए थे, अपने बच्चे के साथ में वो अपनी ड्यूटी को निभा रही है, यानी कोरोना के काल के अंदर। तो इससे एग्जाम्पल आप बता सकते हो। इसके अलावा एम विश्वेश्वरैया का एग्जाम्पल दे सकते हो कि जो एक भारतीय महान इंजीनियर हैं, इंजीनियर थे, जिन्होंने मतलब सत्यनिष्ठा का ऐसा एग्जाम्पल प्रयोग किया कि जब वो ऑफिस में कार्य करते थे अपने जहाँ भी कार्यालय क्षेत्र में, तो वहाँ पर ईमानदारी से कार्य करते थे। जैसे ऑफिस की चीज़ें अपने घर पे यूज में नहीं लेते थे, उन्होंने ऐसे एग्जाम्पल पेश किए हैं। तो आप सत्यनिष्ठा के ऐसे कोई एक एग्जाम्पल, यहाँ मैंने तीन एग्जाम्पल बताए, लेकिन आपको कोशिश करनी कोई एग्जाम्पल के साथ एक आप सत्यनिष्ठा का परिभाषा और एग्जाम्पल लिख पाओ। आगे दूसरा एग्जाम्पल हमने लिया है नेतृत्व का, कि भाई कुछ सार्वजनिक साझा लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए लोगों को प्रेरित करने की क्षमता ही नेतृत्व कहलाती है। उदाहरण जैसे महात्मा गांधी ने किस प्रकार नमक सत्याग्रह या एसओ का आंदोलन, जितने भी आंदोलन उन्होंने किए उनको सफल बनाया। कैसे सफल बनाया कि उनमें एक नेतृत्व क्षमता का गुण था कि हमें एक देश की आज़ादी हासिल करनी है तो कैसे हासिल करनी है, एक अच्छा नेतृत्व ही उसको नज़दीक ले जा सकता है। ठीक है, इसके अलावा हम देख सकते हैं एक अन्य एग्जाम्पल आर्मस्ट्रॉन्ग पाम, जो कि मणिपुर कैडर के आईएएस अधिकारी है, उन्होंने किस प्रकार स्थानीय संसाधनों यानी क्राउड फंडिंग के माध्यम से लोगों के लिए एक सौ किलोमीटर सड़क बना दी, जो कि मतलब एक अद्भुत कार्य है, है ना। बिना मतलब सरकारी सहायता के या सार्वजनिक सहायता के लोगों से पैसा जुटा के किस प्रकार लोगों की भलाई के कार्य किया, तो ये क्या दिखाता है, ये उनका एक अच्छा नेतृत्व दिखाता है। तो ऐसे ब्यूरोक्रेट वाले अच्छे एग्जाम्पल जो डेली बेसिस पर न्यूज़पेपर में आते हैं या आप कहीं भी पढ़ते हो, मैं कोशिश करूँगा यहाँ पे खूब एग्जाम्पल दूंगा कि आपका काम बन जाएगा। आप यदि स्मार्ट स्टडीज अपनाते हो ना, तो मेरे जो लेसन है, जो भी मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, उनके अपनी डायरी में नोट कर लेना, वो एग्जाम्पल आपके काम आने वाले हैं। आगे जैसे साहस, साहस का अच्छा गुण होना चाहिए, ये यूनिवर्सल भी होता है। क्यों कि आप जानते हो कि बिना साहस के एक ईमानदार और अच्छा व्यक्ति भी अच्छा कार्य नहीं कर पाएगा। ठीक है, साहस का गुण उसमें होना चाहिए। यानी ब्यूरोक्रेसी में, सिविल सेवा में या जो भी आप काम कर रहे हो उसमें कई मतलब जो गुण होते हैं ना वो होने चाहिए, उसमें साहस भी एक गुण है। जैसे उस आदर्शों को प्राप्त करने के लिए बिना अपने जीवन की परवाह किए सतत रूप से कार्य करना। हम ऐसे एग्जाम्पल बहुत सारे देख सकते हैं जहाँ पर साहस का परिचय ब्यूरोक्रेट या आईपीएस अधिकारी के द्वारा दिया गया है। जैसे मंजुनाथ का एग्जाम्पल आप जानते हो, सत्येंद्र नाथ दुबे है, नरेंद्र कुमार आईपीएस एमपी कैडर के थे, इनको मतलब किस प्रकार उन्होंने खनन माफिया के खिलाफ एक जंग छेड़ी थी, लेकिन फिर वहीं मतलब कुछ नेगेटिव जो लोग हैं उन्होंने मतलब इनके खिलाफ एक्शन लेके या नकारात्मक चीज़ों के माध्यम से इनकी जीवन को समाप्त कर दिया और ये देश के लिए अच्छे कार्य के लिए शहीद हुए हैं। तो इसके अलावा सत्येंद्रनाथ दुबे का भी एग्जाम्पल है, एक अच्छे इंजीनियर थे जिन्होंने भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठाई थी। ठीक है, तो ऐसे साहस वाले अच्छे गुण हैं, आप इनको अपने एग्जाम्पल में डाल सकते हो। लास्ट में अच्छा सा कंक्लूजन लिखना है कि अतः कहा जा सकता है कि सिविल सेवाओं में आधारित सिद्धांतों मूल्य से देश, समाज, प्रशासन, आम जनता, पर्यावरण सभी का समावेशी विकास संभव है। आज ये <laughs> लेसन बहुत लंबा हो रहा है, लगभग एक घंटे का होने को है और इतना लंबा तो मैंने भी कभी नहीं पढ़ा, इसलिए मेरा भी गला बैठने लगा है, तो इसके लिए थोड़ी सी माफ़ी चाहूँगा। लेकिन ये लेसन डेडिकेशन के साथ, यही हमारा Ethics है ना कि हमें भी जो कार्य हाथ में लिया है डेडिकेशन के साथ उसको समाप्त करना है। अब आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि जो लेसन बना रहा हूँ आप प्लीज़ इनको ईमानदारी से देख लेना यार, मतलब ईमानदारी से इनको देख लेना है, अपने notes बना लेना है। Notes मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना, अपनी फाइल बना लेना। और अपने एक जिम्मेदारी और बनती है, ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं आपके आसपास सबको शेयर करना, लोगों को बोलना कि यार इनको मतलब देखो, आप चैनल को सब्सक्राइब करो, देखो जो फ्री लेसन है उनका फ़ायदा उठाओ। यहाँ पे फिर एक और क्वेश्चन हम शामिल करने वाले हैं। दो क्वेश्चन तो ये हो गए थे, दोनों लगातार आए हुए थे दो क्वेश्चन, और तीसरा क्वेश्चन हम देखने वाले हैं कि स्पष्ट कीजिए कि Ethics किस प्रकार समाज और मानव की भलाई में कार्य कर सकती है। यहाँ पर कभी-कभी Ethics को नैतिक नीतिशास्त्र लिखते हैं, कभी आचार नीति लिखते हैं, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। इसलिए मैं इंग्लिश के वर्ड यहाँ पे कोशिश करता हूँ कि इंग्लिश वर्ड को भी शामिल करूँ। तो यहाँ पे हमें देखना है कि किस प्रकार Ethics है ना मानव और समाज की भलाई के लिए काम करती है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि Ethics की नीतिशास्त्र जो है उसकी परिभाषा लिखनी है कि नैतिक मूल्यों का क्या है समुच्चय, जो हमने ऊपर पढ़ा भी कि जो व्यक्ति और समाज के मार्गदर्शक सिद्धांतों के रूप में कार्य करता है, अपनी भाषा में लिख देना इसको। फिर क्वेश्चन क्या है कि किस प्रकार Ethics है ना समाज और मानव भलाई में योगदान देता है। तो इसमें अच्छे एग्जाम्पल के साथ आपको अच्छे मतलब बना देना है, अच्छे डायग्राम भी आप बना सकते हो तो बना देना। तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं कि एक स्थायी शांतिपूर्ण समाज का निर्माण जो दया, करुणा, सत्य, अहिंसा आदि मूल्यों से निर्मित है, जिसका लाभ समाज के प्रत्येक पक्ष को मिलता है। ये किससे डिसाइड होता है? Ethics से ही डिसाइड होता है। जैसे महात्मा गांधी की सत्य व अहिंसा का लाभ आज भी प्रासंगिक हम देखते हैं कितना बना हुआ है, आज भी हमारे समाज में बहुत ही इनका योगदान है। हमारे देश का संवैधानिक नीतिशास्त्र बिना भेदभाव के सभी लोगों का मूल अधिकार, न्याय, स्वतंत्रता, समानता, संसाधनों का विकेंद्रीकरण सुनिश्चित करता है। इससे देश में क्या होता है, सस्टेन डेवलपमेंट और सभी लोगों को इसका फायदा मिलता है। तो नीतिशास्त्र शांतिपूर्ण सहअस्तित्व के लिए भी बहुत मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये किस प्रकार सामाजिक समरसता, पंथ निरपेक्षता को बढ़ावा देता है, इससे सांप्रदायिकता जैसी समस्या कम करने में मदद मिलती है। जैसे हम एग्जाम्पल जरूर शामिल करने की अमरनाथ व केदारनाथ यात्रा के दौरान जो वहाँ के स्थानीय मुस्लिम युवक हैं जो कि इन जो तीर्थ यात्री होते हैं उनकी सेवा करते हैं, तो ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। ऐसे एग्जाम्पल आपको एग्जाम में देने चाहिए। इसके अलावा आचार नीति प्रेम, सहानुभूति, करुणा आदि मूल्यों को बढ़ावा देती है। जैसे मदर टेरेसा की मतलब लोगों के प्रति जो कि जो रोगी है या वंचित वर्ग है उनके प्रति किस प्रकार करुणा की भावना उनकी थी, उनका एग्जाम्पल आप यहाँ बता सकते हो। इसके अलावा आपके पास जो भी एग्जाम्पल हो उसको यहाँ पे डाल देना।
पांचवा पॉइंट है, नैतिकता व कानून व्यवस्था में पूरक संबंध होते हैं। इससे एक तरफ नैतिक समाज का विकास होता है, वहीं दूसरी ओर कानूनों का पालन भी आसान होता है। जैसे यातायात नियमों में क्या होता है, यातायात नियमों में नैतिकता इंपॉर्टेंट होती है कि व्यक्ति को पालन करना चाहिए। कानून तो है ही, लेकिन फिर भी लोगों के पास लोगों की ये सोच होनी चाहिए कि इनका पालन मुझे करना है। इसके अलावा पर्यावरण नीतिशास्त्र के तहत क्या होता है, प्रकृति और जीवों को भी समाज का एक हिस्सा मानकर सतत व समावेशी विकास को बढ़ावा दिया जा सकता है। जैसे भूटान का मॉडल यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में दे सकते हैं। लास्ट में अच्छा सा निष्कर्ष लिखना है कि इस प्रकार कहा जा सकता है कि आचार नीति अपने नैतिक मूल्यों द्वारा अच्छे आयाम स्थापित कर समाज में मानव भलाई में व्यापक योगदान दे सकती है। तो ये लेसन फर्स्ट पूरा हुआ। बहुत बहुत धन्यवाद। लेसन को लाइक करना है, शेयर करना है और अपने दोस्तों के चैनल को सब्सक्राइब करवाना है। Thank you. और इसकी पीडीएफ मेरे TELEGRAM CHANNEL से आप डाउनलोड कर लेना।